Hello Friends, स्वागत है आप सबका मेरे यूट्यूब चैनल जिसका नाम है Vikas31Tech। तो फ्रेंड्स, जैसा कि आपको वीडियो के थंबनेल से भी पता लग गया होगा कि आज की इस वीडियो में मैं आपको सिखाने वाला हूं कि आप किस तरीके से अपने youtube channel ki earning को चेक कर सकते हैं, उसमें कैसे आप मंथली अपनी अर्निंग को चेक कर सकते हैं कि आपके मंथ में कितनी अर्निंग हुई है, पिछले सात दिनों में कितनी अर्निंग हुई है। क्योंकि आप में से काफ़ी सारे क्रिएटर ऐसे हैं और स्पेशली न्यू क्रिएटर्स हैं जिनका नया नया चैनल मोनेटाइज हुआ है और उन्हें अपने youtube earning को चेक करना नहीं आता। वो सोचते हैं कि उनकी youtube earning है वो कट हो रही है, कम हो रही है, लेकिन ऐसा कुछ नहीं होता क्योंकि उनको चेक ही नहीं करना आता कि वो किस तरीके से सही तरीके से रियल अर्निंग को कैसे चेक करते हैं। तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैं आपको मोबाइल फ़ोन से ही ये सब करके दिखाऊंगा कि आप किस तरीके से अपने youtube channel ki earning को चेक कर सकते हैं अपने मोबाइल फ़ोन से ही। तो वीडियो छोटी सी है पर काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव है, तो वीडियो को पूरा लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पे न्यू हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल को ऑन करके उसे ऑल पे सेट कर लें, जिससे आपको मेरी आने वाली हर एक नई वीडियो की अपडेट सबसे पहले मिले। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं।
तो फ्रेंड्स, हम आ चुके हैं अपने मोबाइल फ़ोन की स्क्रीन के ऊपर, जैसा कि आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे। तो यहाँ पे हमें सबसे पहले प्ले स्टोर के अंदर जाना है और एक एप्लीकेशन को हमें अपने फ़ोन के अंदर इंस्टॉल करना पड़ेगा जिसका नाम है वाई टी स्टूडियो। तो यहाँ पे आपको वाई टी स्टूडियो टाइप करना है और उसे सर्च करना है। तो ये एप्लीकेशन आपके सामने आ जाएगी और इस एप्लीकेशन को आपको अपने फ़ोन के अंदर इंस्टॉल कर लेना है, क्योंकि इसी से आप अपने यूट्यूब की अर्निंग को चेक कर पाएंगे। तो यहाँ पे मैंने ये इंस्टॉल कर रखी है, तो मैं यहाँ पे डायरेक्ट ओपन पे क्लिक करूँगा। तो फ्रेंड्स, आपको यहाँ पे अपनी जीमेल आईडी से लॉगिन कर लेना है जिससे आपने यूट्यूब चैनल बना रखा है। तो मैंने अपने चैनल से अपनी जीमेल आईडी से इसमें लॉगिन किया हुआ है और अपने चैनल को ओपन कर रखा है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे यूट्यूब स्टूडियो की जो एप्लीकेशन है वो काफ़ी बदल गई है। यहाँ पे पहले लेफ्ट साइड में आते थे ऑप्शन, अब यहाँ पे नीचे आते हैं। नीचे आपको डैशबोर्ड, कंटेंट और एनालिटिक्स का एक ऑप्शन दिखाई देगा थर्ड नंबर पे। आपको एनालिटिक्स पे क्लिक करना है। एनालिटिक्स पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे ऊपर काफ़ी सारे ऑप्शन आ रहे होंगे, तो आपको स्क्रॉल करके यहाँ पे रिवेन्यू वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक करना है जो लास्ट में है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे आपका एस्टिमेटेड रिवेन्यू दिखाता है। इसको स्क्रॉल करेंगे तो आरपीएम दिखाएगा और यहाँ से ये प्लेबैक बेस्ड दिखाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे जो हमारी एस्टिमेटेड अर्निंग है और नीचे आप देख सकते हैं यहाँ पे ये आपको मंथली वाइज दिखा रहा है कि मंथली वाइज आपकी कितनी अर्निंग हुई है, लास्ट सिक्स मंथ की यहाँ पे दिखा रहा है, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं। और नीचे आपको टॉप अर्निंग वीडियोस दिखा रहा है कि किससे आपकी सबसे ज़्यादा अर्निंग हुई है, किस वीडियो से, ठीक है। और उसका रिवेन्यू का सोर्स क्या है वो भी नीचे दिखा रहा है। तो हमें सबसे ऊपर ही स्क्रॉल करना है, ऊपर ही आ जाना है। और यहाँ पे ये जो बॉक्स नज़र आ रहा है आपको जहाँ पे लिखा है your estimated revenue, हमें इसके ऊपर क्लिक करना है।
तो इस पर क्लिक करने के बाद आपके सामने ये इस तरीके से चार्ट ओपन हो जाता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं लास्ट 28 डेज़ के अंदर आपकी जो अर्निंग है वो शो हो रही है यहाँ पे नीचे, ठीक है। इस पे आपको क्लिक करना है लास्ट 28 डेज़ पे। तो यहाँ से आप लास्ट सेवन डेज़ देख सकते हैं, एक साल की देख सकते हैं, लाइफ टाइम देख सकते हैं कि जब से आपने चैनल बनाया है तब से लेके अब तक कितनी अर्निंग हुई है। आप पिछले मंथ्स की देख सकते हैं यहाँ पे फरवरी, जनवरी, ठीक है, आप जिसकी चाहे वो यहाँ से आप चेक कर सकते हैं। तो जैसे आपको लास्ट सेवन डेज़ की करनी है तो इस तरीके से ये अब सेवन डेज़ की अर्निंग आ गई आपकी, ठीक है। आपको लाइफ टाइम करनी है तो लाइफ टाइम पे क्लिक करना है, तो ये आपकी लाइफ टाइम की अर्निंग आ गई कि आपने लाइफ टाइम में यूट्यूब चैनल से कितनी अर्निंग की है। रियल अर्निंग आपको यहाँ से इस तरीके से दिखाई देती है, ठीक है। तो ये इस तरीके से आपके यूट्यूब चैनल की अर्निंग को आप चेक कर सकते हैं।
तो फ्रेंड्स, अब आपने अच्छे से सीख लिया होगा कि आप अपने मोबाइल फ़ोन से ही कैसे अपने यूट्यूब की जो अर्निंग हो रही है आपकी वो आप चेक कर सकते हैं। अगर फिर भी वीडियो से रिलेटेड कोई भी क्वेरी, कोई भी क्वेश्चन है आपके माइंड में तो आप मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताएं। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो, पसंद आई हो, तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करें। Thank you.